आपने गीता प्रेस का नाम सुना है? जी हाँ, बिल्कुल सुना ही होगा। गीता प्रेस जो कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में है और गीता प्रेस द्वारा धार्मिक किताबें बेची जाती हैं। दरअसल ये एकमात्र ऐसी एजेंसी है जहां पर धार्मिक किताबें बेची जाती हैं और सनातन धर्म का बेसिकली हम कह सकते हैं प्रचार करती हैं किताबें और काफ़ी ज़्यादा कम दामों में ये किताबें बेची जाती हैं। अब गीता प्रेस के ऊपर विवाद भी खड़ा हो चुका है, इसके ऊपर कई सारी सियासतें भी आ रही हैं। दरअसल ये जो गीता प्रेस है राजनीति से कोसों दूर रहती आई है, लेकिन अब गीता प्रेस पर सियासत भी शुरू हो चुकी है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि गीता प्रेस आखिर है क्या, गीता प्रेस की शुरुआत कब हुई, गीता प्रेस का उद्देश्य क्या है। साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि गीता प्रेस जो इतने कम कीमत में जो है धार्मिक किताबों को बेचती है आगे, वो अपनी पूरी भरपाई किस तरह से कर सकती है, कितने वहाँ पर कर्मचारी काम करते हैं और क्या-क्या इस पर सियासी घमासान चल रहा है, आपको वो भी बताएंगे। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें गीता प्रेस की तो गीता प्रेस हिंदू धर्म ग्रंथों का दुनिया भर में ये लोकप्रिय मानी जाती है काफ़ी ज़्यादा और एकमात्र ऐसी प्रेस है जिसका राजनीतिक जगत से दूर दूर तक कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन उस पर आजकल जो हमने आपको बताया फिलहाल उस पर सियासी घमासान शुरू हो गया है। गीता प्रेस को साल 2021 में गांधी शांति पुरस्कार दिए जाने की घोषणा के बाद कांग्रेस पार्टी ने केंद्र सरकार पर हमला कर दिया। अब हमला तो कर दिया तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने भी कांग्रेस पार्टी को हिंदू विरोधी बता दिया। महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के मौके पर साल उन्नीस सौ पचानवे में शुरू हुई गांधी शांति पुरस्कार के प्रतीक चिन्ह व प्रशंसित पत्र के जो अलावा एक करोड़ की राशि भी दी जाती है। लेकिन गीता प्रेस के प्रबंधक द्वारा, जिनका नाम है लालमणि तिवारी, उन्होंने कहा कि उन्हें सम्मान स्वीकार है परंतु राशि वो स्वीकार, जो उसमें धनराशि मिलने वाली एक करोड़ धनराशि, उन्हें वो स्वीकार नहीं है। हालांकि उन्होंने सम्मान्य ऐलान पर सरकार को धन्यवाद भी दिया। अब अब आपको बताते हैं गीता प्रेस की शुरुआत कब हुई। गोरखपुर स्थित गीता प्रेस एक विश्व प्रसिद्ध जो प्रकाशन संस्थान है, एक बहुत फेमस प्रेस है ये। इसकी स्थापना साल 1923 में हुई थी। इस लिहाज से प्रेस की स्थापना का ये शता पूरा शताब्दी वर्ष जो है वो चल रहा है। इसकी स्थापना जो है वो जया जयद लाल द्वारा की गई थी और घनश्याम जालना और हनुमान प्रसाद ने इनकी शुरुआत की थी। कहते हैं कि उन्होंने Bhagwat Geeta की एक टीका लिखी थी जिसमें प्रकाशन की बहुत सी अशुद्धियां थी, जिसके बाद उन्होंने खुद ही प्रेस शुरू करने का संकल्प ले लिया था। गीता प्रेस से कुल 14 भाषाओं में इक्यालीस दशमलव सात करोड़ पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। दुनिया भर में यहाँ के ग्रंथों की आसानी से पहुंच है, यहाँ के ग्रंथ आसानी से पहुंच जाते हैं। इनमें श्री मद Bhagwat Geeta है, वाल्मीकि रामायण है, तुलसीदास रचित रामचरितमानस है, Hanuman Chalisa, दुर्गा चालीसा और Puran आदि भी कई सारी धार्मिक पुस्तकें शामिल है। और आपने देखा भी होगा इन धार्मिक पुस्तकों के अगर आप आखिरी पेज पर जाते हैं तो गीता प्रेस आपको वहां पर देखने को भी मिलती है। अब हम बात करते हैं कि गीता प्रेस का उद्देश्य क्या है। देखिए, इसके उद्देश्य है हिंदू धर्म की पुस्तकों का प्रकाशन और उसका सस्ते दरों में जन Kalyan में उसका वितरण करना। गीता प्रेस की Kalyan पत्रिका का प्रकाशन निरंतर जारी है और करीब दो लाख प्रतियां इसकी बिकती हैं। प्रेस आज इंग्लिश पत्रिका Kalyan यानी कि अंग्रेजी पत्रिका Kalyan के की भी लाख प्रतिक्रिया जो है वो बेचती है। और संस्थान का उद्देश्य समाज में सनातन धर्म और सिद्धांतों का प्रचार प्रसार करना है। गीता प्रेस की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक ये संस्था ना तो चंदा या उपहार स्वीकार करती है और ना ही अपनी संस्था की जो पत्रिकाओं हैं उनमें भारी विज्ञापन का प्रकाशन करती है। किताबों या फिर पत्रिकाओं की कीमत कम से कम रखी जाती है ताकि जो भी पढ़ने वाले हैं वो इनको आसानी से खरीद सकें और इनका अध्ययन कर सकें। अगर हम बात आपको बताएं तो गीता प्रेस की पुस्तक पुस्तकों की लागत जो है वो 40 से 50 परसेंट कम कीमतों पर बेची जाती है। सस्ती होने के साथ साथ यहाँ की पुस्तकें छपाई से लेकर भाषा की शुद्धता की कसौटी पर भी काफ़ी ज़्यादा खरी उतरती हैं। और इतना ही नहीं, सुंदरता और शुद्धता इसकी खास गुणवत्ता है और यही इसकी लोकप्रियता का भी राज है। देश में तमाम रेलवे स्टेशन की बुक स्टॉल पर गीता प्रेस की पुस्तकें बेची जाती हैं। इसका संचालन कोलकाता स्थित गोविंद भवन करता है। गीता प्रेस के प्रोडक्शन मैनेजर की अगर बात करें तो लालमणि तिवारी के मुताबिक रोजाना पचास हजार से ज़्यादा किताबें बिकती हैं और सालों साल गीता प्रेस की पुस्तकों की बिक्री बढ़ती ही जा रही है। साल 2021 में अठहत्तर करोड़ तो 22 में करीबन 100 करोड़ की कमाई हुई थी। अब अब ये अहम सवाल है कि करीब 300 कर्मचारी वाला ये संस्थान घाटे में किताबें छापकर क्यों बेचता है और कैसे घाटे की भरपाई होती है। तो इस सवाल का जवाब देते हुए संस्थापक की तरफ से ही ये कहना है कि उन्होंने तो सीधे सीधे कह दिया कि जो ट्रस्ट के दूसरे कार्यों से इस घाटे की भरपाई कर दी जाती है। तो गीता प्रेस का तो सीधा सीधा उद्देश्य है सनातन धर्म का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार करना और काफ़ी कम दामों में गीता प्रेस अपनी पुस्तकें बेचती है। और गीता प्रेस का ये भी कहना है कि काफ़ी ज़्यादा उन्हें वृद्धि देखने को मिली है पुस्तकें बेचने में, जो धार्मिक पुस्तकें उनके द्वारा बेची जाती है। देखिए, अक्सर हमने देखा होगा कि जो भी धार्मिक पुस्तकें हैं उनके जो अंतिम पेज है वहाँ पर गीता प्रेस का ज़रूर वहाँ पर दिया जाता है कि गीता प्रेस से प्रकाशित हुई है। तो ये प्रेस बहुत ज़्यादा फेमस है। चलिए, हाल फिलहाल ये जहाँ गीता प्रेस राजनीति से बहुत ज़्यादा दूर थी, कोसों दूर रहती थी, वहीं अब इस पर भी राजनीति शुरू हो गई है। अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि और क्या क्या इसमें हमें देखने को मिलेगा। लेकिन फिलहाल इस वीडियो में आप हमें इजाज़त दीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल ना जाएं। आप देख रहे थे इंडिया समाचार 27, मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर।